न्यूज अप्डेट्स के पेश करदा है मगदूम ब्रदर्स पत्तर गट्टी चार मिनार रोड हैदरबाद मगदूम ब्रदर्स पत्तर गट्टी चार मिनार रोड हैदरबाद असलाम वालेकुम आदाब मैं हुझ जय निउस अपडेट्स में आपका इस्तक्बाल है चलिए बढ़ते हैं आज के निउस अपडेट्स पर दिल्ली युनिवरसिटी के सौ साल पूरे होने पर 19 मई से 21 मई तक 3 दिन का इंटरनाशनल सेमिनार का इंतजाम किया गया मरकजी वजीर दाखला अमिट शा इसमें गेस्ट है शा ने कहा कि किसी भी युनिवरसिटी को नजरियाती लडाई के लिए कुष्टी का मैदान नहीं बनाना चाहिए बलकि ये नजरिये के लेने और देने के लिए फोरम है मारस्ट सरकार ने एक असलाही कदम उठाते हुए बेवा खवातीनों के लिए चली आ रही और्थोडॉक्स रिवायत को खतम करने की पहल की है इसमें पती की मौत के बाद चूडी तोडने, सिंदूर पोशने और मंगल सूतर निकालने की प्राक्टिस शामिल है रियासती सरकार ने कोलापूर के हेरवाड ग्राम पंचायत को नजीर मानते हुए पूरे रियासत में बेवा निजाम को खत्म करने का हुक्म दिया है ग्यानवापी मस्जिद पर जारी तनाजे की बीच राष्ट स्वयम सेवक संग आरेसस ने एक बड़ा बयान दिया है की मामला क्यों ना हो लेकिन सचाई हमेशा अपना रास्ता निकाल लेती है सच को कभी भी छुपाया नहीं जा सकता हरियाना के बाहदुर गड़ शहर में कुंडली मानेसर पलवल के एमपी एक्सप्रेस वे पर जुम्मे रात सुभा एक ट्रक ने 18 मजदूरों को कुचल दि इनमें चार लोगों को बादूरगर ट्रॉमा सेंटर तो नौ लोगों को रोतक पीजी आई में भरतिक कराया गया कुछ को मामुली चोट के बाद छुटी दे दी गई थी हादसे के बाद ट्रक भी पलट गया मरने वालों की पैचान उतर प्रदेश के जिला कानपूर देहा ठाना रसुलाबाद के तौर पर हुई स्कूल कॉलेज में लड़कों को हंगामा करते हुए और जगरा करते हुए तो आपने कई बार देखा होगा मगर स्कूल की लड़कियां ऐसा कर सकती है ये कोई मान नहीं सकता दरसर करनाटका में ऐसा ही वाखया हुआ रियासत की राजधानी बैंगलूरू के एक नामी स्कूल की तौलबा के बीच जम कर लाद घूसे और थपड चले ये जूतम पेजार लोगों से खचा कच भरी सडक पर हुई इसी दोरान स्कूली यूनिफॉर्म में लड़ती हुई तौलबा का वीडियो आसपास मौजूद लोगों ने अपने मॉबाइल कैमरे में कैद कर लिया सोशल मीडिया पर अब ये मारपीट का वीडियो खूब वाइरल हो रहा है भारत के कई रियासतों में इन दिनों भारी बारिश का कहर देखनी को मिल रहा है असम में सैलाब से लाखों लोग मुतासर है केरला के चार जिलों में रेड अलर्ट जारी किया गया है वहीं करनाटक में भी अगले दो दिनों तर भारी बारिश का अलर्ट है पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार ने सरकारी क्वाटरों में पालतू कुत्ते रखने पर सक्ती दिखा दी है सरकारी स्टाफ्स को बिना मंजूरी रखे पालतू कुत्ते तुरंत बाहर निकालने को कहा गया है उन्हें ये कुत्ते बाहर रियाशी इलाकों में ले जाने को कहा गया है ऐसा ही हुक्म पंजाब की ADGP ने पुलिस कौाटरों के लिए निकाला है इस तालुक में एक हफ़ते में खुक्म लागू पकर रिपोर्ट मांगी गई है पुलिस लाइन के कौाटर मुंशी और लाइन अफसर को खुक्म लागू करने के लिए कहा गया है 36 गर के बिलासपूर की रहने वाली 95 साला बेवा ललिता देवी को पेंशन के लिए हर तीसरे महीने 900 किलियोमीटर की दूरी तै करनी होती है उन्हें 6000 रुपए पेंशन मिलती है इसे पाने के लिए वो 20 सानों से बलिया उतरप्रदेश आना जाना कर रही है लाइता देवी 2nd World War के फौजी रहे रंजीत सिंग की पतनी है वैसे तो वो बलिया में ही रहती है लेकिन पिछले दो दाहाई से बिलासपूर में हैं बिलासपूर आने के बाद उन्हें हर तीसरे महीने जिन्दा होने का सबूत देना पड़ता है पहले उनके बेटे के साथ बलिया आना जाना जादा दिक्कत होता था लेकिन पिछले दस साल से सफर करने की हालत में वो बिलकुल नहीं है इलॉन मस्क ने चार्शुम्बे को अपने ट्वीट से फिर सोशल मीडिया पर हलचल मचा दी है मस्क ने ट्वीट कर कहा कि वो आने वाले एलेक्शन्स में रिपब्लिकन पार्टी को वोट देने वाले हैं उन्होंने कहा कि डेमोक्रेटिक पार्टी पहले नरम दिल पार्टी हुआ करती थी इसलिए पिछले इंतखाबात में मैंने उन्हें वोट किया था लेकिन अब ऐसा नहीं रहा तालिबान ने खवातिनों के लिए जल्द ही अच्छी खबर का वादा किया है आफगानिस्तान के होम मिनिस्टर और तालिबान के को डिप्टी लीडर सिराजुदीन हकानी ने हाई स्कूल खोलने का वादा किया है इसके बाद उनका कहना है कि जो खवातिन तालिबान गॉर्मेंट का मुखालफत कर रही हैं उन्हें घर के अंदर ही रहना चाहिए जम्मू कश्मीर के लेटनेंट गर्वनर मनूर सिना ने प्रोफेसर निलोफर खान को कश्मीर यूनिवरसिटी की पहली फीमेल वाइस चांसलर अपॉइंट किया है प्रोफेसर निलोफर होम साइंस डिपार्टमेंट की प्रोफेसर हैं उनकी अपॉइटमेंट तीन साल के लिए होगी LG आफिस से इस बारे में रिलीज जारी कर दी गई है अगर आप दो से ज्यादा बच्चों के पेरेंट्स है तो आप दो या कम बच्चों वाले माबाप के मुकाबले ज्यादा तेजी से बूड़े हो रहे हैं कोलंबिया यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्ज ने रिसर्च में दावा किया है कि तीन या उससे ज्यादा बच्चों वाले गार्डियन अपनी असल उम्र में 6.2 साल ज्यादा बूड़े हो जाते हैं। रिसर्च में तेजी से बूड़ा होने की वज़ा बच्चों को पालने की फिक्र और अक्तसादी बोच को बताया गया है। इंडोनेशिया पीर यानी 23 मई से पाम ओईल एक्सपोर्ट पर से बैन हटाने जा रहा है। सदर विडोडो ने कहा है कि वो खुद इसकी निगरानी करेंगे ताकि मुल्क में खाने के तेल की सप्लाई सफीशन्ट रहे और कीमत भी कम रहे। टीवी का पॉपिलर शो तारक महता का उल्टा चश्मा में तारक महता का किरदार अदा करने वाले अक्टर शैलेश लोधा शो को अलविदा कहने वाले हैं। इन खबरों के बीच हाल ही में शो के प्रडियूसर असित मोदी ने इस मुद्दे पर बात की और कहा कि उन्हें शैलेश के शो छोड़ने के बारे में कोई जानकारी नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि अगर कोई मुसीबत है तो वो इसे सुलजाने की कोशिश करेंगे। न्यूज अपडेट्स में आज के लिए बस इतना ही मुझे दीजे इजाज़त अल्ला हाफिस। न्यूज अपडेट्स के पेश करदा है मगदूम ब्रदस पत्तरगटी चारमिनार रोड हैदरबाद।